नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
धनबाद में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा की तैयारी शुरू। धनबाद जिले में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी गई है। अगले वर्ष होने वाले मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर शनिवार को उप विकास आयुक्त शशि प्रकाश सिंह ने समीक्षा बैठक की। इस दौरान उन्होंने परीक्षा केंद्र बनाए जाने वाले स्कूलों की एक एक समीक्षा करते हुए परीक्षा से संबंधित मूलभूत सुविधाओं की जानकारी शिक्षा विभाग से ली। समीक्षा के बाद उन्होंने एक सौ इक्यासी हाई स्कूलों में मैट्रिक परीक्षा के लिए, वहीं 102 परीक्षा केंद्र तथा चौंसठ प्लस टू उच्च विद्यालयों में इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए अठासी परीक्षा केंद्र बनाने का निर्णय लिया। बैठक के दौरान उप विकास आयुक्त ने कहा है कि अधिक दूरी पर स्थित परीक्षा केंद्रों को नज़दीक बनाया जाए ताकि परीक्षार्थी को आने जाने में परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। इस संबंध में उन्होंने शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश भी दिया है। बता दें, आगामी वर्ष में आयोजित होने वाली मैट्रिक की परीक्षा में तीस हज़ार नौ सौ इकतीस छात्र छात्राएँ शामिल होंगे। वहीं इंटरमीडिएट की परीक्षा में विज्ञान, कला और वाणिज्य संकायों में सत्ताईस हज़ार नौ सौ तिरसठ छात्र छात्राएँ परीक्षा में शामिल होंगे। Jharkhand में पहली बार नवजात के लिए अलग एम्बुलेंस। Jharkhand में हेमंत सोरेन सरकार के 108 इमरजेंसी रिस्पांस सर्विस में 206 नए एम्बुलेंस को शामिल करने का निर्णय सराहनीय है। निश्चित रूप से इसका लाभ गंभीर रूप से बीमार लोगों, गर्भवती महिलाओं के अलावा दुर्घटना में जख्मी होने वाले लोगों को मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें 24 एम्बुलेंस नवजातों के लिए होगा, जिसमें वार्मर से लेकर नवजातों के वेंटिलेटर और प्रशिक्षित नर्सों की सुविधा बहाल रहेंगी। Jharkhand में नवजातों के लिए पहली बार अलग से एम्बुलेंस संचालित होंगे। हालाँकि अभी प्रत्येक जिला को एक एक ही ऐसा एम्बुलेंस मिल पाएगा। उम्मीद है कि भविष्य में इसकी संख्या बढ़ाई जाएगी। बता दें, 108 इमरजेंसी रिस्पॉन्स सर्विस के तहत कई अन्य सुविधाएँ बढ़ाई जा रही है, जिनमें एम्बुलेंस में जीपीएस सिस्टम लगाने से लेकर अन्य तकनीक विकसित करना शामिल है। Jharkhand में सरकार की तरह चलेगा पंचायती राज। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सरकार पंचायती राज व्यवस्था को मजबूत करना चाहती है। यह बात दो सौ फीसदी सही है कि अगर पंचायतें मजबूत होगी तो गांव, प्रखंड, जिला और राज्य मजबूत होगा। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में भी गति आएगी। राज्य की 80 प्रतिशत आबादी गाँव में रहती है। अब जल्द ही वे पंचायत के जनप्रतिनिधियों संग बैठेंगे, उनसे विचार विमर्श के आधार पर पंचायतों को सबल किया जाएगा। श्री सोरेन शनिवार को अपने आवास पर पत्रकारों से मानकी मुंडा परगनायत की भूमिका सुनिश्चित होने व पंचायती व्यवस्था दुरुस्त होगी। सीएम ने कहा है कि जैसे सरकार चलती है उसी तरह पैटर्न पर पंचायत भी चले, इसकी व्यवस्था कर रहे हैं। उनके प्रतिनिधियों की भी बैठक हो और योजना बने, ऐसा खाका बनाया जा रहा है।
बन्ना गुप्ता व अरूप चटर्जी समेत कई डॉक्टरों पर ईडी की नज़र। अब ईडी की नज़र निरसा के पूर्व विधायक अरूप चटर्जी, जमशेदपुर एमसीए के अध्यक्ष बन्ना गुप्ता सहित सीसीएल अधिकारी, चिकित्सक और कई अन्य विभागों के अधिकारियों पर भी है। ईडी ने पुलिस मुख्यालय से संबंधित लोगों पर दर्ज मामलों को लेकर रिपोर्ट मांगी है। इसे लेकर पुलिस मुख्यालय आईजी मानवाधिकार को पत्र लिखा गया है। इस पर पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर रांची, जमशेदपुर और धनबाद एसएसपी के अलावा सभी जिलों के एसपी से पत्राचार किया गया है। पुलिस अधिकारियों द्वारा किए गए पत्राचार में जिन अन्य लोगों के नाम उल्लेख हैं, उनमें रमन कुमार, मंजय सिंह, बनर्जी मुखर्जी, डब्ल्यूआरडी झारखंड के जूनियर इंजीनियर सत्यदेव प्रसाद सिंह शामिल हैं। रांची के डिजिटल बैंक यूनिट सेंटर का पीएम मोदी ने किया उद्घाटन। झारखंड की राजधानी रांची जिले के बेड़ो में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का डिजिटल इंडिया संकल्प आज देश को नई ऊंचाइयाँ प्रदान कर रहा है। देश की जनता को समर्पित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने देश भर में पचहत्तर डिजिटल बैंक यूनिट का उद्घाटन किया। डिजिटल बैंकों को बढ़ावा देने के लिए शुरू किए गए यह डिजिटल बैंक 24 घंटे कार्यरत रहेंगे। बता दें, देश भर में कुल पचहत्तर सेंटर का एक साथ उद्घाटन किया गया है, जिसमें झारखंड की राजधानी रांची के बेड़ो स्थित सेंटर पूरे राज्य में एकमात्र है, जिसका उद्घाटन ऑनलाइन किया गया। डिजिटल लाइफ इंडिया के सपने को बल मिलेगा इस योजना के तहत। मामले की जानकारी देते हुए डिजिटल बैंक के अधिकारी बताते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी का लक्ष्य है कि पूरे देश को डिजिटल लाइफ बनाना और खासकर ग्रामीण इलाकों में भी डिजिटल की लौ को जगाना, ताकि डिजिटल लाइफ से कोई भी व्यक्ति अछूता न रह सके और इसका लाभ लिया जा सके। झारखंड में अधिक आवाज़ वाले पटाखों पर लगी रोक। राज्य प्रदूषण बोर्ड ने राज्य के चार जिलों में ही 125 डेसिबल ध्वनि क्षमता वाले पटाखों की बिक्री की अनुमति दी है। संबंधित चार जिलों में गुमला, खूंटी, चाईबासा और सरायकेला खरसावां शामिल हैं। बोर्ड ने आदेश में कहा है कि वैसे जिलों को ही इससे अधिक क्षमता वाले पटाखों को बेचने की अनुमति मिलेगी जिनका एयर क्वालिटी इंडेक्स अच्छा या सामान्य हो। राष्ट्रीय मानक में शून्य से पचास वालों को गुड तथा इक्यावन से एक सौ वालों को संतोषप्रद श्रेणी में रखा जाता है। इससे अधिक एक्यूआई वाले को अनहेल्दी श्रेणी में रखा जाता है। शुक्रवार को राज्य के मात्र चार जिलों का ही एक्यूआई सौ से कम रहा है। इन जिलों में वन क्षेत्र अपेक्षाकृत ज़्यादा हैं। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल नई दिल्ली ने 2020 में ही पर्व में प्रदूषण की मात्रा कम करने के लिए निर्देश दिया था। गोल्डन गर्ल आशा किरण बारला ने कुवैत में बनाया रिकॉर्ड। कुवैत में आयोजित एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गुमला के नेशनल एथलीट आशा किरण बारला ने नया रिकॉर्ड बनाते हुए 800 मीटर रेस में स्वर्ण पदक जीता है। इनकी जीत पर सीएम हेमंत सोरेन ने भी उन्हें बधाई दी है। आशा किरण बारला ने 800 मीटर के फाइनल में दो छः उनासी सेकेंड के साथ एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप में रिकॉर्ड बनाया।
बता दें, कुवैत में आशा किरण की जीत पर सीएम हेमंत सोरेन ने बधाई देते हुए ट्वीट किया है, बधाई और शुभकामनाएं। कुवैत में आयोजित चौथी एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गुमला की आशा किरण बारला ने 800 मीटर दौड़ में नए रिकॉर्ड समय दो छः उनासी मिनट के साथ गोल्ड जीता है। Ranchi और गुमला अंचल में चलेगा बिजली बकायेदारों का अभियान। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड दीपावली से पहले राजस्व वसूली बढ़ाने की कवायद कर रहा है। इसके तहत बड़े बकायेदारों का बिजली कनेक्शन काटा जाएगा। इसके लिए Ranchi आपूर्ति अंचल के सभी छह डिवीजनों के साथ ही गुमला अंचल के खूंटी, तोरपा, गुमला, घाघरा, लोहरदगा, कुड्डू, सिमडेगा, कामडारा, कोलेबिरा में सोमवार से बड़ा अभियान चलाया जाएगा। जेवीवीएनएल के 10 प्रमंडलों में रोजाना के हिसाब से लक्ष्य तय किए गए हैं। रिम्स में तृतीय पदों की नियुक्ति में संशोधन की मांग। पारा मेडिकल स्टाफ एसोसिएशन Jharkhand के अध्यक्ष रामवृक्ष महतो के नेतृत्व में रिम्स Ranchi अंतर्गत तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति के लिए निकाले गए विज्ञापन संख्या उन्नीस बाई दो हज़ार बाईस में पारा मेडिकल से संबंधित त्रुटियों को संशोधित करने की मांग की है। इसके लिए संघ ने मुख्यमंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, निदेशक रिम्स Ranchi, अध्यक्ष Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग और प्रधान सचिव स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग Jharkhand सरकार को ज्ञापन भी सौंप दिया है। संघ का कहना है कि 2006 से जेसीईसीबी के माध्यम से Jharkhand सरकार के द्वारा जेपीएससी Jharkhand राज्य पारा मेडिकल परिषद 2010 के अंतर्गत राज्य के तीनों सरकारी मेडिकल कॉलेजों में नेत्र सहायक, dresser, ECG technician, radio emergency technician, dialysis technician आदि डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। Jharkhand सरकार पहली बार पारा मेडिकल का तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति कर रही है, इसलिए संशोधन करने की जरूरत है। बंधु तिर्की का भाजपा पर तंज, बीजेपी को सरकार पर बोलने के अलावा कोई काम नहीं। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की सिमडेगा पहुंचे। सर्किट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बंधु तिर्की ने कहा है कि भाजपा नाक रगड़ ले, किंतु अगली बार भी Jharkhand में सत्ता में नहीं पहुंच सकती। राज्य व देश के लोग महंगाई से त्रस्त हैं, इस पर भाजपा के लोग कुछ नहीं कहते। राज्य में आदिवासी का बेटा सरकार चला रहा है तो उन लोगों को तकलीफ हो रही है। एक सवाल के जवाब में बंधु तिर्की ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के पास अब कोई काम नहीं रह गया, इसलिए वे अनर्गल प्रलाप Hemant सरकार के खिलाफ करते रहते हैं। राज्य में विधि व्यवस्था के सवाल पर बंधु तिर्की ने कहा है कि कुछ घटनाएं हुई हैं, उस पर काम चल रहा है, हालांकि इस पर और काम करने की जरूरत है। Ranchi के रिम्स कैदी वार्ड से दो कैदी फरार। राजधानी Ranchi के रिम्स कैदी वार्ड से हजारीबाग और गुमला से इलाज के लिए लाए गए दो कैदी फरार हो गए हैं। घटना देर रात दो बजकर तीस मिनट के आसपास की है। प्राप्त जानकारी के अनुसार दोनों कैदी ग्रिल तोड़कर भाग गए हैं। सूत्रों के मुताबिक भागने वाले दो कैदियों में एक उग्रवादी है। मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस हरकत में आ गई है। रिम्स सूत्रों के मुताबिक जहां से कैदी फरार हुए वहां की ग्रिल कमजोर थी, उसे ही तोड़कर दोनों इलाजरत कैदी भाग गए हैं।
जमशेदपुर के छात्रा के कपड़े उतरवाने की आरोपी शिक्षिका को jail. Sharadamani girls high school Sakchi की नौवीं की छात्रा के कपड़े उतरवाने के आरोपी शिक्षिका चंद्रा दास को पुलिस ने शनिवार को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। बता दें, टीएमएच में इलाजरत छात्रा के बयान पर सीताराम डेरा थाना में शिक्षिका पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। इधर घटना से आक्रोशित लोगों ने शनिवार की सुबह स्कूल में हंगामा किया। लोगों ने गेट का ताला भी तोड़ दिया। स्कूल परिसर में कर्मचारियों के क्वार्टरों में भी तोड़फोड़ की गई। हंगामे की सूचना पर पुलिस पहुंची और मामला शांत कराया। बाद में आक्रोशित लोगों ने डीएसी कार्यालय पहुंचकर वहां भी हंगामा किया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.